अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome to Food Secrets with Munaza Waqar. आज मैं आपके साथ Chicken snacks की ज़बरदस्त और अमेजिंग रेसिपी शेयर करूंगी, जिसके आगे आप Nuggets को, Shami kabab को, किसी भी किस्म के कबाब को आप भूल जाएंगे। उसके लिए मेरे पास है 400 ग्राम चिकन का कीमा, 200 ग्राम दही, एक कप मैदा, एक कप पानी, एक अदद अंडा है मेरे पास, वन टीस्पून कुटी लाल मिर्च, हाफ टी स्पून काली मिर्च, वन टीस्पून बेकिंग पाउडर आपने लेना है और उसके साथ है वन टीस्पून नमक। साथ में है हरी मिर्चें, हरा धनिया और एक फ़ाइन चॉप की हुई प्याज छोटे साइज़ की। जी तो चलिए अब हम जल्दी से Easy snacks बनाना शुरू करते हैं। उसके लिए मैंने लिया है एक मिक्सिंग बाउल, बड़े साइज़ का आपने बाउल लेना है। सबसे पहले हम दही डालेंगे इसमें 200 ग्राम। दही को आपने ज़रा बीट कर लेना है थोड़ा सा और साथ ही में इसमें हम डाल देंगे चिकन का कीमा। ये सिंपल मैंने चॉपर में डाल के कीमा की है, आप बुचर से भी ले सकते हैं कीमा और घर में भी बना सकते हैं। और अब हम इसमें डालेंगे एक अदद अंडा। अंडे को व्यूवर्स आपने हमेशा अलग से प्याली में तोड़ना है। साथ ही में मसाले जाएंगे, कुटी लाल मिर्च, काली मिर्च। और अब हम इसमें डालेंगे बेकिंग पाउडर। बेकिंग सोडा नहीं आपने लेना, आपने बेकिंग पाउडर लेना है। साथ ही में इसमें जाएगा वन टीस्पून नमक भी। अच्छी तरह हम मिक्स कर लेंगे। हैंड बीटर की मदद से आपने अच्छी तरह इसको मिक्स कर लेना है। बहुत ही मज़े के ये Snacks बनेंगे इंशाल्लाह। तो रेसिपी आपने पूरी देखनी है, अभी इसमें बहुत कुछ बाकी है। अब ये जो हमारे पास पानी था ना, हमने वो इसमें डाल दिए और इसको हम मिक्स करेंगे। और आपने घबराना बिल्कुल भी नहीं कि ये हम क्या कर रहे हैं, ये बहुत ही मज़े के हैं इंशाल्लाह, ये शर्तिया मैं आपसे कह रही हूँ। और अब हमारे पास जो मैदा था ऑल पर्पज़ फ्लावर, उसके मैं तकरीबन फोर टेबल स्पून इसमें डालूँगी। अच्छी तरह हम हैंड बीटर की मदद से इसको मिक्स कर लेंगे। और ये कबाब बनाने बहुत ही इजी हैं, आप इन्हें कबाब कह लें, कुछ भी कह लें या Chicken snacks कह लें। और अब हम इसमें शामिल कर देंगे हरी मिर्चें, हरा धनिया और प्याज, ये भी आपने ज़रूर डालने हैं। जी तो बैटर हमारा बिल्कुल रेडी है। इस ये कंसिस्टेंसी आपने रखनी है, ना ज़्यादा पतला हो और ना ही ज़्यादा गाढ़ा। जी तो यहाँ पे अब मैंने पैन रख दी है और हम इनको करेंगे शैलो फ्राई। इसी चम्मच की मदद से आपने गोल शेप में कबाब की तरह आपने बैटर डालना है, जो कि बहुत ही इजीली आप डाल सकेंगे। इस तरह जैसे ये मैं डाल रही हूँ ना, बिल्कुल ऐसे ही आपने डालना है कि ये कबाब की शेप में आ जाए।
अगर आपके पास कोई भी शेपर है आप उसकी मदद से भी डाल सकते हैं, लेकिन वो बहुत ही मुश्किल हो जाएगा कि आप रखें और उठाएं। आपने इसी तरह स्पून की मदद से ये बैटर डालना है और इसी तरह गोल शेप में ही डालना है। इसमें कोई भी मुश्किल नहीं है। ये आप देख रहे हैं ना, ये कितना इजीली मैं डाल रही हूँ। तीन तीन करके हम बनाएंगे, ज़्यादा आपने पैन को बाहर नहीं देना। और फ्लेम आपने लो से मीडियम रखनी है, ज़्यादा हाई फ्लेम नहीं रखना क्योंकि चिकन का कीमा कच्चा है। और माशाल्लाह ये आप देख रहे हैं ना कि कितना खूबसूरत इन पे गोल्डन कलर आया है। ये जब आप बनाएंगे ना तो सभी आपसे ये रेसिपी पूछेंगे कि ये आपने रेसिपी कैसे बनाई। तीन से चार मिनट के बाद हम इनको टर्न कर देंगे और ख़ूबसूरत सा गोल्डन कलर देंगे। व्यूअर्स, रेसिपी अगर आपको पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें और कमेंट भी ज़रूर करें। और चैनल पे नए हैं तो आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है कि सब्सक्राइब किए बिना आपने जाना नहीं। शाम के टाइम में अगर आप ये Snacks बनाएं या कोई गेस्ट आएँ या किसी भी ख़ास मौके पे तो बहुत ही मज़ा आ जाएगा। या आप देखें कितने मज़े के ये लग रहे हैं, तो खाने में तो क्या ही बात है। जी तो माशाल्लाह सारे Snacks हमारे बिल्कुल रेडी हो चुके हैं। आप ये देख रहे हैं कि ये कितने टेम्पटिंग लग रहे हैं और कितने अमेजिंग और बहुत ही मज़े के। बनाएं और इंजॉय करें। अल्लाह पाक आपके दस्तरखान को हमेशा वसी रखे। Thanks for watching. Next video तक के लिए अल्लाह हाफिज़।